दमा, Asthma, Home remedies. दमा एक प्रकार की एलर्जी क्रिया है। जब यही क्रिया त्वचा में होती है तब उसे एम्जिमा कहते हैं। जब श्वसन तंत्र में हो तो दमा कहते हैं। कारण दमा ऐसे सूक्ष्म तत्वों से हो सकता है जिन्हें आंखों से देख पाना असंभव है, जैसे पर्दों व दरियों के धूल कणों से, पालतू कुत्तों, बिल्लियों, खरगोश आदि बालदार जानवरों से। कुछ लोग गीले रंगों, वाहनों के धुएं, सिगरेट के धुएं व कुछ औषधियों से भी रोगग्रस्त हो जाते हैं। कुछ तत्व जो श्वसन तंत्र को उत्तेजित करते हैं उनमें एलर्जिक क्रियाएं पैदा कर देते हैं। मौसम के तापमान का परिवर्तन, अत्यधिक शारीरिक श्रम, भावनात्मक उलझने, अत्यधिक हंसी भी दमा का दौरा उत्पन्न कर सकते हैं। चिकित्सा विधि इस प्रकार है। 1. साधारण दमा श्वास होने पर सुहागा का फूला और मुलहट्ठी को अलग अलग कूट पीसकर छानकर मैदे की तरह बारीक चूर्ण बना लें। आधा ग्राम से 1 ग्राम तक दवा दिन में 2-3 बार शहद के साथ चाटे या गर्म जल के साथ लें। दही, केला, चावल, ठंडे पदार्थों का सेवन न करें। 2. बच्चों को दमा होने पर यदि आयु 1 साल से अधिक हो तो 5 तुलसी के पत्ते खूब बारीक पीसकर शहद के साथ सुबह शाम 3-4 सप्ताह तक चटाएं। 1 साल से कम आयु वाले शिशु को तुलसी का रस 2 बूंद थोड़ी शहद में मिलाकर दिन में 2 बार चटाएं। बच्चों के दमा के साथ साथ उनके श्वसन संस्थान के अनेक रोग जड़ से दूर होंगे। 3. दमा के रोगियों को केला नहीं खाना चाहिए। 4. दमा के रोगियों को तरबूज का रस नहीं पीना चाहिए। 5. लहसुन दमा के रोग में अत्यधिक लाभप्रद औषधि है। लहसुन का रस 10 बूंद, 2 चम्मच शहद, 1 कप गर्म पानी में नित्य प्रातः लेना चाहिए। इसे दौरे के समय भी ले सकते हैं। लहसुन की कली को भूनकर नमक मिलाकर 2 बार खाने से भी लाभ होता है। 6. सर्द ऋतु में गुड़ और काले तिल के लड्डू खाने से दमा में लाभ होता है। दमा न होने पर भी इसके खाने से दमा नहीं होता है। 7. छोटी इलायची खाना दमे में लाभदायक है। 8. भस्त्रिका प्राणायाम करना दमा रोग में बहुत ही लाभदायक है। पहले श्वास को फेफड़ों में भरें, जितनी लंबी श्वास भर सकते हैं। ध्यान रहे कि श्वास पेट में नहीं भरनी है, पसलियां तथा छाती ही फूलेगी। श्वास भरते समय सूर्य देव का ध्यान करें कि उनकी ओजस्वी और रोग नाशक किरणों को अंदर भर रहा हूं। फिर श्वास बाहर निकालते हुए मन में विचार करें कि श्वास के साथ साथ रोग के कीटाणुओं को बाहर फेंक रहा हूं। कफ की अधिकता या साइनस आदि रोगों के कारण जिनके दोनों नासा छिद्र ठीक से खुले हुए नहीं होते, उन लोगों को पहले दाएं स्वर को बंद कर बाएं से ही श्वास लेना और छोड़ना चाहिए। फिर बाएं को बंद कर दाएं से यथाशक्ति गति से श्वास ले और छोड़े। अंत में दोनों नासा छिद्र से यह प्राणायाम करें। इस प्राणायाम को 3 से 5 मिनट कर प्रतिदिन अवश्य करें। विशेष, इस प्राणायाम से सर्दी जुकाम, एलर्जी, श्वास रोग, दमा, पुराना नजला, साइनस, थायराइड व टॉन्सिल आदि रोगों में शुद्ध प्राण वायु मिलने से आरोग्य मिलता है।
बीमारी और दवा की जानकारी के लिए हमारे YouTube channel पर बहुत बहुत स्वागत है आपका।